उससे एक बात साफ हुई है कि पांचों राज्यों में मेजोरिटी लोगों ने यूपीए और Congress सरकार के खिलाफ जो भ्रष्टाचार, महंगाई, जो महत्वपूर्ण राष्ट्रीय मुद्दे थे, उसके खिलाफ अपना मत प्रदर्शन किया है। पंजाब में भारतीय जनता पार्टी और अकाली दल का शासन था और आज तक का पंजाब का ऐसा इतिहास है कि एक बार जिसका शासन रहता है वो रिपीट नहीं होता। पर इस बार पंजाब में भी <coughs> फिर से एक बार भारतीय जनता पार्टी और अकाली दल को बहुमत मिला है और ये पहली बार हुआ है BJP और अकाली दल के लिए फिर से एक बार इस राज्य को हमने रिटेन किया है। जो गोवा है, जहां Congress का शासन था और भ्रष्टाचार का महत्वपूर्ण मुद्दा बना था, उस गोवा में अभी तक हम लोग 26 सीटें जीत चुके हैं। हमारे अलायंस पार्टनर और इंडिपेंडेंट जिनको हमने सपोर्ट दिया था और हमारी टैली पूरी 26 के तक पहुंची है और ये भी बहुत अच्छी शानदार सफलता हमको गोवा में मिली है। और गोवा में विशेष रूप से जो भारतीय जनता पार्टी पर एक लांछन लगा जाता है कि हम लोग माइनॉरिटी के खिलाफ है, इस बार गोवा में विशेष रूप से जो कैथोलिक क्रिश्चियन जहाँ मेजॉरिटी प्रमाण में है, वहाँ भी भारतीय जनता पार्टी को बहुत अच्छी सफलता हासिल हुई है। Congress से ये राज्य हमने छीन लिया है और गोवा में 26 की मेजॉरिटी ये हमारे लिए बहुत अच्छी है। उत्तराखंड का काउंटिंग शुरू है और मेरी पूरी उम्मीद है कि उत्तराखंड में भी हम निश्चित रूप से जीतेंगे। उत्तराखंड के भी चुनाव में एक दो एक दो का फर्क चल रहा है, पर अभी जो जानकारी मुझे मिली हम 32 से 33 सीटों तक निश्चित रूप से जीत पाएंगे, ऐसा मेरा विश्वास है और निश्चित रूप से उत्तराखंड में भी हम शासन बनाएंगे। जहां तक इन तीन राज्यों में अच्छी सफलता मिली है और Uttar Pradesh में दो पार्टियों में पोलराइजेशन हुआ है, जिसमें से बहुजन समाज पार्टी की सरकार को परिवर्तन करने के लिए जो पार्टी रीजनल पार्टी भी क्यों ना हो, जो हटा सकती है उनको, उसके सपोर्ट में लोगों ने इस बार अपने मत दिए हैं और भारतीय जनता पार्टी को हमें जो उम्मीद थी, हमारे उम्मीद के अनुसार उतनी सफलता Uttar Pradesh में हमको नहीं मिली है। मैं Uttar Pradesh के जीत के लिए Mulayam Singh ji का और उनके सभी नेताओं का अभिनंदन करता हूं। उसके साथ साथ प्रकाश सिंह बादल साहब के नेतृत्व में पंजाब में जो जीत मिली है, इसलिए उनका भी अभिनंदन करता हूं। और उत्तराखंड और गोवा में भी हमें जो अच्छी सफलता मिले, इसलिए गोवा की जनता के भी आभार मानता हूं, उत्तराखंड की जनता के भी आभार मानता हूं। सबसे महत्वपूर्ण बात है कि ये पांचों राज्यों के चुनाव हमारे चुनाव आयोग ने बहुत अच्छे तरीके से इसको हैंडल किया है, कोई अप्रिय घटनाएं नहीं हुई है और इसलिए चुनाव आयोग को भी धन्यवाद देता हूं। मतदाताओं ने इस बार परसेंटेज बढ़ाकर वोटिंग किया है।
The NDTV News app had redefined the entire genre. Now another market beater. It's already hit number one.
NDTV Profit, India's number one finance app. Download free at ndtvprofit.com slash apps. Live stream of NDTV Profit, market news, and your easy to manage portfolio. Download now. ndtvprofit.com slash apps.